जाहिन दोस्तों मेरे अन्विर सिंग स्वागत करता हूं आपका आपका चैनल मैथेंड जीएस क्लासेश में तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं रिजिनिंग का बहुत भी बहतरिन टॉपिक है घड़ी और उससे संबंदित जो है अभिष्ट कोण के बारे में बात करेंगे ठीक है अभिष्ट कोण हम बनाएंगे और वो भी ट्रिक से ठीक है इसको ट्रिक से कम्प्रीट कर लेंगे बहुत कम समय लगेगा विल्कुल आप चाहें तो उसको बिना पेन उठाए स्वाल्व कर सकते हैं ठीक है ऐसे ऐसे जो इसका बेसिक जो सूत्र होता है ऐसा जो भी चीज़े हो उसे साब से ठीक है यहां पर मिनट की जो संख्यावति वह और उन्टू हाफ डिग्री क्लियर तो यह होता है तो यह इसका सूत्र होता है बेसिक हम इससे थोड़ा सा लंबा हो जाता है ऐसे स्वाल्व करने में हम इस तरीके से स्वाल्व नहीं करेंगे और ट्रिक से इजली सॉल्व कर लेंगे और चलिए वीडियो सुरू करें उससे पहले अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो का भी लाइक कर दीजिए और दोस्तों साथ जितना ज्यादा हो सके सेयर करते रहें और कमेंट करिएगा कैसा लगा वीडियो आप आपको तो हम इस पर देखते हैं देखें ऐसा कुछ घड़ी होती है इनके बीच में देखिए इधर से ऐसा कुछ कोण बनेगा जैसा भी हो तो कैसे अविश्ट कोण हम कैसे बता पाएं ओभी बहुत जल्दी तो पहले इसका जो ट्रिक है बो समझ होती है मतलब माइनस जो भी बड़ा हो उसमें से छोटा घड़ जाएगा यानि कि यहां पर माइनस का चिन नहीं आता है ठीक है और यहां पर मिनट गुड़े ग्यारा बटे दो यह है ट्रिक बहुत इजी तरीके से तो देखिए सबसे पहले पहला सावाल लगाई लेते हैं देखे 5 बज़ कर 15 मिनट पर घड़ी की सुईयों की बीच की बीच का कोण के आओगा तो 5 बज़ के यानि कि घंटे का मिनट किस पर 5 पर ऐसा रखिए और मिनट किस पंदरा पर है 15 गुड़े 11 बटे 2 अब डिरेक्ली कर दीजिए इसका हो जाएगा 300 और 15 कम 15 और फिर यह 16 बटे 2 डिवाइड करिए घटा लिजिए बचेगा 5 और यहां पर 3 और 135 से 2 से डिवाइड कर दीजिए 2 सत्य 14 और सुरी यहां पर 6 रहेगा क्योंकि 3 है और फिर आप करेंगे 2 सत्य 14 और जो दसमलों में आता है यानि कि दसमलों 0.5 आगा तो इसको लिखते कैसे यह वाली च दूसरा वाला सवाल लगा लेते हैं दूसरा हो कोई भी सवाल हो उससे कोई मतलब नहीं है आपको अराम से आप सॉल्ब कर पाएंगे देखिए इसमें सवाल पुछा है साइकाल साड़े 8 बजे घड़ी के अम घंटे की सुईयों की बिज का कोड़ बताईए तो साइकाल हो या कोई भी काल हो है ना तो हमें क्या है साड़े 8 बज़रा यानी 8 बच के 30 मिनट सिद्धी सी बात है 8 बच के 30 मिनट ऐसा कुछ है तो रख दीजिए और आठ उड़े 60 और यहां पर तीन उड़े 11 बटे 2 इसका कितना हो जाएगा 8,48 और यहां पर 330 बटे 2 बचा कितना यहा 150 बटे 2 डिवाइड कर देंगे तो 75 डिगरी आंसर आ गया जितना तेजी से आप कर पाईए ऐसा और भी कुछ हो जैसे साड़े 8 की जग कुछ भी हो माल लिजे आपका पांच बच के या चार बच के जो भी बजाना है चार बच के 20 मिनट कुछ भी हो 20 25 29 कुछ भी हो आप सॉल्व कर लेंगे क्या करेंगे देखे चेच चुक 24 240 ग्यार दुनी 22 220 डिवाइड कर मतलब गटा लिजे 20 बचा 20 का और 2 से डिवाइड कर दीजे 10 आ गया है यह तो मतलब ऐसा भी आप सॉल्व कर सकते तो 10 डिगरी का कोड बनेगा ऐसे आप रखेंग कि मिनट की सूई जिस पे भी जिसपे ईंडिगेट कर जितना मिनट हो रहा हो खिल मिला के जितना मिनट हो रहा हो वो गुड़े ग्यारा और बटे दो उन दोनों का अंतर देखिये गंटे की सूई गुड़े 60 मिनट किस हुई यानि कि जितना मिनट हो रहा वो गुड़ 11 का अंतर का आधा अभिष्ट कोण हो जाएगा ठीक है जैसे परिभासा के रुपे हम उसको हम कह सकते हैं तो ऐसे आप अभिष्ट कोण बना पाएंगे तो कैसा लगा वीडियो आप कमेंट जरूर करें और अभी तक आप पर सब्सक्राइब नहीं कियें तो प्लीज सब्सक्राइब करने बाद बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलते रहेंगे और दोस्तों साथ ज्यादा ज्यादा सेयर करिए जो भी आपके सोसल अकाउंट्स हैं वहाँ से और मिलते आगले वीडियो में तब तक लिए नमस्कार जैहिंद जैभारत